करीब 6.5 लाख रुपे की आज मेरे हाथ में एक रुपे का ये नोट है जो मैंने बड़ी मुश्किल से कहीं से ढून कर निकाला है भारत के लोगों की नजर में अब एक रुपे के नोट की कोई कीमत नहीं है वक्त और विकास की आन्दी में एक रुपे का नोट आज भी किसी तरीके से खड़ा हुआ है दोस्तों आप लोगों ने ये न्यूज देखके आप खुद चौक गए होंगे क्योंकि आपने आज तक ऐसी न्यूज कभी नहीं छोची दिया देखी होगी क्योंकि आप सभी जानते हैं कि एक रुपे नोट के बदले पूरे छे लाख रुपे मिल रहे भाईयों अगर आपके पास में भी ऐसे कोईन है तो आप भी ऐसे कोईन या ऐसे नोट बेश के जिनके बदले पूरे छे लाख रुपे कमा सकते उसके लिए आपको क्या करना होगा मैं आप लोगों को आज इस वीडियो में पहले सीधी सीधी सारी बाते आप लोगों को आज इस वीडियो में बताने जा रहा हूं दोस्तों अगर आपके पास में पुराने सिके हैं पुराने नोटें जिनें अबेचना चाते हैं जिनके बदले लाको रोपे कमना चाते हैं तो गाईज उनके लिए आपको कोई बड़ा काम नहीं करना होगा उनके लिए आपको एक सोटा साब काम करना होगा वीडियो को बिखते हैं उनके लिए कहाँ पे दुकान लगी होती है या कहाँ पे बजार लगा होता है या कहाँ पे सौप लगी होती है बहुत सारे लोगों को कम पता होता है पर आप लोगों को आज इस वीडियो में पूरी संपोइट जानकारी आज के इस वीडियो में दूंगा कि आख जिनका जो contact number है वो YouTube बे बहुत सारे लोगों को मतलब YouTube पे लेना चाहते हैं और भी कई सारे platform के मादम से लेना चाहते हैं पर उनको real buyer के contact number नहीं मिलते हैं बहुत सारे लोगों को contact number मिलते हैं पर उसके contact number के मादम से उनके not वासे के अभी तक नहीं बिके पर guys आप लोगों को आज इस वीडियो में जिस बाइर का contact नमबर दूँगा उस नमबरों के मादम से आपके 100% guarantee के साथ में नौट वसे के बिकने वाले हैं बेचने के लिए guys मैंने आपको पहले ही बता दिया कोई आपको खास बड़ा काम नहीं करना होगा वीडियो को लाश्ट देखना होगा ज़्यादा तर लोग गया है मैं जहां पे नमबर देता हूँ वहाँ से वीडियो स्कीप कर देते हैं डारेक ते उस नमबर पर कॉल करते ह बायर से अलग-अलग सवाल करते हैं अलग-अलग नौटों की तस्वीरें भेजते हैं अगर आप इस परकार जादा बायर को प्रेसान करोगे तो बायर खुद आपको ब्लोक करने वाला है क्योंकि आप सभी जानते हैं आप जैसे बहुत सारे लोग हैं वो इस परकार के वो पुराने नौट कलेक्ट करते ही रहते हैं और वो काफी बीजी रहते हैं इसलिए आपको हमेशा बोलता हूँ कि बाइर से आप ज़्यादा सवाल ना करें बलकि वैसे मैं मेरे वीडियो के अंत में में मेरा खुद का नमबर दूँगा मेरे से आप भी बात कर सकते हैं कोई सारे लोग मेरी मदद से अपने पुराने सिखें वो पुराने नौट बेचते भी हैं तो गाइज अब आपका मैं टाइम वेस्ट नहीं करूँगा सिदी मैन मुदे की बात करूँगा कि आखिर मार्केट में जो नौटा की जो कीमत है वो क्या चाल रही है वो अब यापे मे आपको फटा फटे आज के इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ तो गाइज वीडियो में आपसे एक रेक्वेस्ट है कि केमत जाने से पहले आपसे एक रेक्वेस्ट है कि आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें ताकि आगे भी कोई वह 25 पग मेंजर देखता है है ओपर का ही पुरान सन सनց के निचे यह अगर आपके पास में कोई वे ऐसा सेका मिलता है जहां पर स प्लीका ही यहां और मारक पर जाता है आप आप देख रहे हैं… इस इस बैक की साइ्ट में यहां पे आप देख रहे हैं के सत्यरल में हैं सत्य जह्यत है.. नीचे जैस्ट लिए बहुए है .. और इंग्लिस में इंडिया और पैसा लिए अगर 25 पैसे वाले गेंडे वाला को इन को मार्केट में वेलु है.. व्वो 2,7, पर हजार रुपे रोकर मिलने वाली है वैसे आपने कई सारे बाइरों को कॉंटेक्ट किया होगा और बाइर न बोला होगा कि आप जो भी सिक्षे हैं वो हमें कूरियर कर दें हम एक मंद या दो मंद के बाद में आपके पैसे वो घर बिजवा देंगे तो गाइज हमारी कमप पर आपके पास में बी ऐसा कौइन ही जो कीमत है 1,30,000 औरographers की तो अगरे आप ब्याइर से विलांग करते तो इप खास कर वीडियो एंड तक जरूर देख नागाओ हम है और 70 कोईन की जो कीमत है वो 5,30,000 रोवे मिलने वाली है क्योंकि ऐसे पुराने जमने के 200 साल पुराने जो कोईन है वो बहुत कम मिलते हैं इसलिए इस कोईन की बहुत ज़्यादा डिमांड है अगर आपके पास में है तो एक बार हमें जरूर पेचेंगा है अगला वाला कोईन है जवाला नेरू वाला कोईन है 30,000 रूपय चल दोडा नेरू पर चोईन है थो गोगरा वाला कोईन है इसाइ आपके पास में में फोगें जहां पर दो पर क्यांकि किमती किमती कोईन है सील वाला दातों से बना हुआ है और बहुत अच्छी डिजैन है और बेक की साट में आप देख रहे हैं बारत लिका हुआ है इंडिया लिका हुआ है यह जहत का चित्रह धो रुपے लिका हुआ है अगर यह धो रुपए वाला सिक आगर आपके पास में कीमती मिलता है तो जिन कोईन की कीमत है वो आपको और टोटल एस कंबनी को 22,000 ऐसे कोईनों की डिमंड है तो अगर आपके पास में तो आप भी यहाँ पर एक बार जरूर बेचे हैं अगला वाला जो कोईन है वो वन रूपे वाला कोईन है आप देखने हैं एक रूपे लिखा हूँ है यहाँ पर गाउं के बालियों है चेतर एक रूपे लिखा हूँ है काभी पुरानी सन है दो चार दो सन है और इसके कोईन के नीचे आप देखने हैं इस्तार मिंट मारक है अगर एक रूपे वाला कोईन आपके पास में इस्तार मिंट मारक वाला है तो जिनकी कोईन की कीमत है वो आपको आठ लाख रूपे मिल लिए और टोटल ऐसी मेरी कमपनी को 10,000 कोई चाहिए अगर आपके पास में भी एक आदा कोई पीस है तो एक बार आमारी कमपनी को आवसे बेचे हैं इसकी अगले वला है जो इंद्रा गांधी वाले कोई ने आप देख रहें इंद्रा गांधी वाले हो गया मैंने पीछे 6,000 कोईन की डिमांड है अगर आपके पास में तो ये कोईन आप लग बारा लाक रुपे में बे सकते हैं क्योंकि ऐसे कोईनों की बहुत ज़्यादा डिमांड है इसलिए गाई जगला वाला है पांच रुपे वाला कोईन है ऐसे पांच रुपे वाले साधे आपको कई अल कोईन की जरूरत है अगर आपके पास में एक अदा पीस है तो जरूर हमें बेचे हैं अगला वाला है बीस पैसे वाला है अगर आपके पीस पास में बीस पैसे वाला कोईन हो गया तो कापी कीमत है क्योंकि यह कमल वाला चित्र है और यहां पी आप देखने हैं पैसा लिका अगर आपके पास में तो एक बार मेरी कमपनी को आप अवसे बेचे हैं गाइज मैंने जो भी सिके बताएं जो भी नॉट बताएं ये सारे अगर आपके पास में उपलिप दें